आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही सिंपल सी Anda maggi की recipe. बहुत ही आसान recipe है, बहुत जल्दी बनकर रेडी हो जाता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम मैगी को बॉईल कर लेंगे। एक पैन में डेढ़ कप पानी ले लेंगे और अब इसे ढक देंगे ताकि इसमें जल्दी उबाल आ जाए। और इसी के साथ पानी में उबाल आ गया, अब ढक्कन हटा देंगे। अब इस उबलते हुए पानी में ये एक मैगी नूडल्स डाल देंगे। यह दो मिनट वाली मैगी है तो इसे घड़ी देखकर दो से तीन मिनट के लिए पानी में उबलने देंगे। ध्यान रखिएगा, मैगी को ओवर कुक नहीं करिएगा, वरना ये चिपचिपी सी हो जाएगी। इसे पकाते हुए मुझे लगभग तीन मिनट हो गए हैं। अब इस मैगी को पानी से निकाल लेंगे और सारा पानी छान कर हम मैगी नूडल्स को अलग कर लेंगे। अब एक बोल में दो अंडे तोड़ कर ले लेंगे। आप चाहें तो दो की जगह एक ही अंडा लें। अब इसमें चुटकी भर काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। स्वाद अनुसार या एक चौथाई चम्मच नमक ऐड करेंगे। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें इसी समय ही बारीक कटी हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। और इसी के साथ सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब गैस पर मीडियम फ्लेम पर एक पैन रख देंगे और इसमें दो से तीन बड़ा चम्मच ऑयल डाल देंगे। जब ऑयल का गर्म हो जाएगा तो इसमें जो हमने अंडा फेंट कर रखा था उसे डाल देंगे। इस अंडे के मिक्सचर में मैंने थोड़ी सी बारीक कटी हुई धनिया पत्ती ऐड किया है। धनिया की पत्ती ऐड करना बिल्कुल ऑप्शनल है, आप लाइक करिएगा तो ऐड करिएगा, वरना स्किप कर दीजिएगा। अब इस अंडे के मिक्सचर को हम इस तरीके से चला लेंगे। इसे हमें लगातार चलाते हुए पकाना है। बहुत जल्दी पककर रेडी हो जाता है ये। जब यह पकने लगेगा, इसके हम स्पैचुला छोटे पीसेस कर लेंगे। इसी के साथ अंडा अच्छे से पक गया है। अब गैस को बंद कर देंगे और इसे हम एक प्लेट पर निकाल लेंगे और इसे हम साइड में रख देंगे। अब सेम पैन में एक बड़ा चम्मच ऑयल ले लेंगे। ऑयल का गर्म हो गया। अब इसमें एक बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे। अब गैस की फ्लेम को मीडियम हाई कर देंगे और इसे एक मिनट के लिए लगातार चलाते हुए पका लेंगे। प्याज को एक मिनट भून लेने के बाद अब इसमें दो चम्मच बारीक कटी हुई शिमला मिर्च और दो चम्मच मैं इसमें बारीक कटी हुई लाल शिमला मिर्च ऐड कर रही हूँ। आप इसी जगह सिंपली हरी वाली शिमला मिर्च का इस्तेमाल करें। अब इसमें दो चम्मच बारीक कटा हुआ गाजर ऐड करेंगे। अब इसे दो से तीन मिनट के लिए लगातार चलाते हुए मीडियम हाई फ्लेम पर पका लेंगे। आप चाहें तो सब्जियों को बारीक कट करने के बजाय लंबाई में कट कर लें। आप चाहें तो इसमें पत्ता गोभी भी ऐड कर सकते हैं। और इसी के साथ सारी सब्ज़ियाँ अच्छे से भुन गई हैं। अब गैस की फ्लेम को लो कर देंगे। अब इसमें हम मैगी मसाला ऐड करेंगे और इस मसाले को सब्ज़ी के साथ फटाफट से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रखिएगा जो मसाला है वो जल लेना। फटाफट से मिक्स कर लेंगे और अब इसमें उबला हुआ मैगी ऐड करेंगे और जो हमने अंडा पका कर रखा था उसे भी इसी समय ऐड कर देंगे। इसके साथ ही में एक चम्मच टमाटो केचप और एक चम्मच चिली सॉस ऐड करेंगे। अब इन सभी को फटाफट से आपस में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और आपको तीखा पसंद है तो आप इसमें चिली सॉस की जगह शेजवान चटनी भी ऐड कर सकते हैं। और आपको इसमें रेड कलर चाहिए तो सब्ज़ियाँ पकने के बाद आप सब्ज़ी में ही आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर सकते हैं।
और इसी के साथ सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। लास्ट में इसमें बारीक कटी हुई धनिया पत्ती ऐड करेंगे। यह बिल्कुल ऑप्शनल है। इसी के साथ Anda maggi बिल्कुल रेडी है। बहुत ही सिंपल recipe है, बहुत जल्दी बनकर रेडी हो जाती है। आप बनाकर देखिए, आपको बहुत पसंद आएगी। आप इसे डायरेक्टली ऐसे ही सर्व कर सकते हैं या फिर आप इसे बच्चों को रोटी में रोल करके दे सकते हैं। बहुत ही सिंपल सी recipe है, बहुत जल्दी बनकर रेडी हो जाती है। आपको यह Anda maggi बहुत पसंद आएगी। अगर आपको recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।